तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं साइंस का आज का अपना वीडियो। और सारे फैक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें और सारे फैक्ट्स को आप नोट करते जाएं, इससे आपके नोट्स भी प्रॉपरली प्रिपेयर हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर से। और यहाँ पे हम देखते हैं कि मोशन किसको बोलते हैं, यानी गति किसको बोलते हैं। तो गति क्या होती है? जब किसी वस्तु, जब किसी वस्तु के सापेक्ष किसी निकाय, यानी निकाय का मतलब किसी दूसरी वस्तु की स्थिति में कोई परिवर्तन होता है, समय के साथ अगर कोई वस्तु अपने स्थिति को चेंज करती है, अपनी स्थिति को चेंज करती है, तो हम कहते हैं कि वो वस्तु कैसे है, गति अवस्था में, यानी गति कर रही है। ठीक है, तो गति को सदैव किसी दूसरी वस्तु से रिलेट करके ही देखा जाता है। अगर दो वस्तुओं की गति सेम है और सेम डायरेक्शन में है, तो वो एक दूसरे के सापेक्ष कैसी होंगी, स्थिर अवस्था में। कैसी? स्थिर अवस्था में। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप गाड़ी से जा रहे हैं और आपका फ्रेंड भी गाड़ी से जा रहा है, तो आप जब दोनों एक साथ सेम स्पीड से और एक ही डायरेक्शन में चलते हैं तो आपको आपका फ्रेंड आपके सापेक्ष कैसा लगता है, स्थिर, यानी रुका हुआ लगता है। ठीक है, तो जब तक कि दो चीज़ों में आपेक्षिक गति नहीं होगी, मतलब एक दूसरे से ज़्यादा या कम नहीं होगी, तब तक वो एक दूसरे के सापेक्ष कैसी रहेंगी, स्थिर ही रहती हैं। ठीक है, तो आगे देखते हैं, गति सदैव एक वस्तु से दूसरे वस्तु के सापेक्ष ही, ही मापी जाती है। उसके यदि दो वस्तुएं एक ही, एक साथ समान वेग से गतिशील हैं तो एक दूसरे की कैसे रहती हैं, स्थिर अवस्था में रहती हैं। किसी वस्तु द्वारा चले गए पथ की कुल लंबाई को क्या कहते हैं, दूरी कहते हैं। क्या कहते हैं, दूरी। कोई पथ है, ए से बी तक कोई व्यक्ति गया, ठीक है, और फिर बी से सी तक गया, तो ये टोटल उसकी क्या हो जाएगी, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ए से बी और बी से सी, तो क्या हो जाएगी, दूरी हो जाएगी। और दूरी कैसी राशि है, अदिश राशि है। अदिश राशि वो होती हैं जिनमें केवल और केवल आंकिक मान होता है, जिनमें डायरेक्शन नहीं होती, उनको बोलते हैं अदिश राशि। ठीक, तो दूरी कैसी राशि है, एक अदिश राशि है और इसका एस आई मात्रक क्या है, मीटर। क्या है, मीटर है। आप हमारे पिछले वीडियोस में जाकर मापन का वीडियो देख सकते हैं, उसमें सारे यूनिट्स आपको मिलेंगे और सारी क्वांटिटीज़ भी आपको देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो आप हमारा पीछे का वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं साइंस का। चलिए, तो कैसी राशि है, अदिश राशि, और इसका मात्रक क्या है, मीटर होता है। चलिए आगे देखते हैं, किसी वस्तु की प्रारंभिक तथा अंतिम स्थिति के बीच की जो न्यूनतम दूरी होती है उसको क्या बोलते हैं, विस्थापन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विस्थापन बोलते हैं। और विस्थापन कैसी राशि है, एक सदिश राशि है और इसका मात्रक भी कितना होता है, मीटर होता है। क्या होता है, मीटर। तो पूछा जाता है कि जो दूरी है और विस्थापन, इतने डिफरेंस क्या है? तो इसमें डिफरेंस बस इतना होता है कि जो विस्थापन है वो एक सदिश राशि है और दूरी कैसी है? अदिश राशि। यानी विस्थापन में डायरेक्शन भी होता है। विस्थापन निगेटिव हो सकता है लेकिन डिस्टेंस कभी निगेटिव नहीं होती। ठीक है, तो ये हमारा इसमें डिफरेंस है। चलिए, किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकेंड चली गई दूरी उसकी क्या कहलाती है? चाल कहलाती है। और चाल कैसी राशि है? अदिश राशि है। ठीक, तो चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटे समय। क्या होता है? चाल बराबर, चाल बराबर दूरी बटे समय। क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। ये फार्मूला भी पूछ लिया जाता है। और यहाँ से चाल का मात्रक क्या बनता है? यहाँ से चाल का मात्रक बनता है मीटर प्रति सेकेंड। क्या बनता है? मीटर प्रति सेकेंड बनता है। ठीक है, किसी वस्तु का एकांक समय में विस्थापन, क्या? किसी वस्तु का एकांक समय में विस्थापन क्या कहलाता है? वेग कहलाता है। क्या कहलाता है? उस वस्तु का वेग कहलाता है। यानी कोई वस्तु एकांक समय में एक सेकेंड में किसी भी निश्चित डायरेक्शन में कितना विस्थापन करती है उसको हम क्या बोलेंगे? वेग बोलेंगे। वेग कैसी राशि है? सदिश राशि है। इसका मात्रक मीटर प्रति सेकेंड। तो चाल और वेग में अगर डिफरेंस पूछा जाता है तो वेग कैसी है? सदिश राशि है। और चाल कैसी राशि है? अदिश राशि है। वेग निगेटिव हो सकता है लेकिन चाल निगेटिव नहीं हो सकती है। चलिए आगे, किसी वस्तु के वेग में होने वाले परिवर्तन को क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्वरण। यानी किसी वस्तु के वेग में जो परिवर्तन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। और त्वरण निगेटिव भी होता है, पॉजिटिव भी होता है। यानी त्वरण जो है एक सदिश राशि होती है और इसका मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकेंड होता है। ध्यान रखिएगा, त्वरण का मात्रक बहुत पूछा जाता है। तो त्वरण का मात्रक, इसको एक्सेलरेशन बोलते हैं इंग्लिश में। इसका मात्रक कितना होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। कितना? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और ये राशि कैसी होती है, कैसी क्वांटिटी है? एक वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी? वेक्टर यानी सदिश राशि। ठीक है। अच्छा, त्वरण जब निगेटिव होता है उसको मंदन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मंदन, यानी वो किसी भी गति को कम करता है। ठीक है, तो त्वरण किसी भी वस्तु की गति को बढ़ा भी सकता है और कम भी कर सकता है। उसके बाद अगर हम सरल रेखीय गति की बात करें तो सरल रेखीय गति के जो समीकरण है वो किसने दिए थे? गैलीलियो ने दिए थे। किसने? गैलीलियो ने दिए थे। और कितने हैं? तीन है। कितने? तीन है। पहला कौन सा है? V is equal to U plus A T, जहाँ पर v क्या है? अंतिम वेग है, u क्या है? प्रारंभिक वेग है, और a क्या है? त्वरण है, और t क्या है? समय है। दूसरे में, ये दूसरे में यहाँ v नहीं s होगा, यानी s is equal to U T plus half A T square, ठीक है। तो यहाँ पर वी ना होके यहाँ पर एस होना चाहिए था, S is equal to U T plus half A T square. और तीसरा है V square is equal to U square plus two A S, ठीक है, क्या टू ए एस। अगर टीवे सेकेंड में चली गई डिस्टेंस पूछी जाती है तो टीवे चल, सेकेंड में चली गई डिस्टेंस किसी मान लो पूछता है कि दसवें सेकेंड में चली गई डिस्टेंस, तो इस फार्मूले से फाइंड होती है S is equal to half U T plus A into two T minus one से, ठीक है। तो फ्रेंड्स यह साइंस का हमारा मैकेनिक्स का पहला वीडियो और नेक्स्ट वीडियो रहिए हमारे साथ। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर लें, जिससे हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching Exam Warriors, always with you.